एक आम केस की बात तो हम नहीं कहते हैं, लेकिन अनेक कंटेस्टेड केसेस में आपको ऐसे गवाह आमतौर से मिल जाते हैं जो एडवोकेट की असली परीक्षा लेते हैं। इन गवाहों ने जो बात अपनी शिकायत में कही है ये उसमें बदलाव कर देंगे और बयान 161 में कुछ नया तथ्य रिकॉर्ड करवा देंगे। फिर पुलिस जब इनको मजिस्ट्रेट साहब के पास ले जाकर बयान 164 दर्ज करवाने को कहेगी तो वहां ये नई कहानी बोलकर सुनाएंगे। उसके बाद साल दो साल के बाद में ट्रायल शुरू होता है तो ये Court में अपनी सूचनाओं का एक नया संदूक लेकर आ जाएंगे। जो कमियां पुराने तफ्तीशी बयानों में रह गई थी, तफ्तीशी बयानों ने जो इन्वेस्टिगेशन के दौरान बयान रिकॉर्ड किए जाते हैं, जैसे बयान 161, बयान 164, तो जो कमियां इन गवाहों के पुराने तफ्तीशी बयानों में रह गई थी उस सारी कमियों का स्पष्टीकरण ये Court के रिकॉर्ड पर लिखवा देंगे। वकील साहब, डिफेंस वाले और आरोपी उस गवाह का मुंह ताकते रह जाएंगे। हम आज का विषय शुरू करने से पहले दो बातें स्पष्ट करते हैं। पहली तो बात यह है कि जो बयान 161, बयान 164 या शिकायत में लिखी तहरीर, इन सब बातों का मतलब केवल तभी तक होता है जब तक कि फाइल इन्वेस्टिगेशन में पुलिस के पास रहती है। Court में ये सब बातें फिजूल हो जाती हैं। वहां केवल एक ही बात मान्य होती है कि गवाह ने Court में आकर क्या बयान दिया, क्या बताया। उसी बयान पर आरोपी की किस्मत टिकी होती है। ये तहरीर, ये 161, ये 164 वगैरह के सारे भेद, सब विशेषताएं Court बयान के भीतर ही लीन हो जाती हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह होती है कि एक आध मेधावी जजों को छोड़ दें तो 80% जजों को इस बदली गई बात का, 162 की इंप्रूवमेंट का या नई बातों का जो बयान में कही गई है उनका, इनका बिल्कुल पता नहीं होता है। इन जजों का ध्यान केवल Court बयान पर होता है। जब पीपी साहब अपने प्रदर्श या एग्जिबिट को रिकॉर्ड पर लगवा देते हैं तो जजों को सब कुछ बहुत विश्वसनीय नजर आने लगता है। इनकी सहज इच्छा उस पर यकीन करके आरोपी को सजा सुना देने की होती है। यह बात मेरे स्वयं के अनुभव की है तथा उस दौरान अपने साथी जजों के साथ रोजमर्रा होने वाली बातचीत पर भी टिकी हुई है। इसलिए जब भी आरोपी की इच्छा हो कि Court यह बात देखे और समझे तो उस बात को बहुत युक्ति और कौशल के साथ जज के दिमाग में बलपूर्वक डालना होता है, वरना तो जज प्रोसिक्यूशन का विरोध सुनने को बिल्कुल तैयार नहीं होते। इस तरह गवाहों का झूठ, इंप्रूवमेंट, तथ्यों का बदलाव वगैरह सब कुछ आपको रिकॉर्ड पर स्पष्ट करना होता है। यदि यह जज जो ट्रायल में बैठा है ना देख पाए तो अपील में ऊपर वाले जज तो कहने के उपरांत देख ही लें।
Indian Legal System के पास झूठे गवाहों को तोड़ने के बहुत सारे कानूनी औजार हैं। बिना झूठे गवाहों को तोड़े आप False Allegation पर विजय नहीं पा सकते हैं। बाद में जीवन भर पछताते रहने से अच्छा है कि झूठे गवाहों को तोड़ने में Indian Legal System की विशेषज्ञता का सहारा लिया जाए। Indian Legal System के मेंबर बने और यह सहायता पाएं। हमने कहा है कि क्रॉस लिखित में हो, लेकिन क्रॉस बनेगा कैसे जब तक गवाह Court में आकर अपनी बात ना कह दे। तो जब गवाह का चीफ हो जाए तो Court से क्रॉस के लिए एक डेट मांग लें कि साहब मुझे अगली तारीख पे क्रॉस करने की इजाजत दें। जो अनुभवी जज होते हैं वे आराम से डेट दे देते हैं, लेकिन कुछ लोग बनाए हुए होते हैं और आजकल के जजों में ये वाले स्नोब्स तो बिल्कुल भर गए हैं जो कहते हैं कि नहीं नहीं अभी क्रॉस करो। तो कोई बात नहीं, गवाह से इधर के उधर के समय खर्च करने वाले सवाल पूछना शुरू कर दीजिए। उसकी चाची के बारे में पूछिए, मामी की बहन की शादी में आए भात के बारे में पूछिए, रामदीन की गाय को वैक्सीनेशन टाइम पर करवा दिया था या नहीं करवा दिया था इस बाबत पूछिए, कोविड के बारे में पूछिए। और जब जज थक कर कहे कि अब बाकी क्रॉस अगली डेट पर करें तो चीफ की कॉपी लेकर अपने घर आ जाइए और तैयारी शुरू कर दीजिए। अब जब तैयारी करें तो पूरे चीफ का प्रिंट आउट अपने सामने रख लें, उस पर मार्किंग करें कौन कौन से हिस्से आरोपी पर आरोप लगा रहे हैं और उसके लिए खतरनाक, जिनको डिस्प्रूव किया जाना है ऐसे भागों को लाल रंग की स्याही से निशान बनाएं। अब यह देखें कि इन आरोप लगाने वाले पॉइंट्स पर शिकायत में 161 बयान में या 164 बयान में क्या कहा गया है और क्या Court बयान में उन तफ्तीशी बयानों से बदलकर व बढ़ा चढ़ाकर कुछ और जोड़ दिया गया है। बस उन बदलकर और बढ़ा चढ़ाकर बताई गई बातों पर भी निशान लगा ले, क्योंकि उनमें हुए बदलाव को सेक्शन 162 CrPC के द्वारा हिट करवाया जा सकेगा। गवाह पर बेहतर नियंत्रण स्थापित करने के लिए उससे विशिष्ट शैली में Leading Questions पूछे जाएं और आप यह भाषा बिल्कुल ध्यान रखें कि इस तरह से पूछा जाना है जैसे यह बात तो सही है ना कि, और आप अपना सवाल पूछ सकते हैं या आप ऐसे भी पूछ सकते हैं क्या यह बात सही है कि, और अपना आगे सवाल पूछ लिया। इस शैली में सवाल पूछने से गवाह का दिमाग बहुत क्रियाशील नहीं होता है और वह उसी विषय वस्तु तक सीमित रहता है जिस पर सवाल पूछा गया है। इसलिए गवाह को खुद के अनुसार ढालने के लिए इस शैली में सवाल पूछे जाने चाहिए। उसके द्वारा ना किए गए कामों पर भी इसी शैली में सवाल पूछिए। यह बात भी सही है ना कि इन्वेस्टिगेशन के दौरान आपने पुलिस आईओ को अपनी लड़ाई का कोई फोटो या वीडियो नहीं दिया था, क्योंकि फोटो या वीडियो तो तभी देगा ना जब लड़ाई हुई होगी।
यह ध्यान रखें कि यदि शिकायत या बयान 164 को प्रदर्श कर दिया गया तो उनमें लिखी हुई सब बातें बयान का हिस्सा बन जाएंगी। यह मानकर चला जाएगा कि वे बातें गवाह ने Court के सामने दिए बयान में भी बोली हैं। यदि गवाह कहे कि मैंने मजिस्ट्रेट साहब के सामने 164 का बयान दिया था और वह बयान प्रदर्श का 1 है, तो जैसे ही प्रदर्श के 1 उसके ऊपर लिखा जाएगा तो मजिस्ट्रेट साहब के सामने बोली गई सारी बातें जो उस बयान में लिखी हुई हैं उनको इसी Court बयान का हिस्सा मान लिया जाएगा। लेकिन बयान 161 CrPC में ऐसी सुविधा उपलब्ध नहीं होती। यदि आप कह दें कि आपने 23 तारीख को पुलिस आईओ को सच्चा 161 का बयान दे दिया था तो भी वह बयान Court रिकॉर्ड का हिस्सा नहीं बनेगा। बयान 161 CrPC तो केवल कन्फ्रंट और कॉन्ट्राडिक्ट करने के काम आ सकता है, इससे ज्यादा उसका कोई उपयोग नहीं होता है। सब विद्वान व्यूअर्स को ध्यान रखनी चाहिए कुछ बातें कि मूलतः शिकायत व बयान 164 और Court बयान के बीच में कन्फ्रंटेशन और कॉन्ट्राडिक्शन इस प्रकार से किया जाएगा जैसे कि गवाह के दो बयानों की तुलना की जाती है, क्योंकि जो शिकायत में लिखा है वह भी उसी गवाह के द्वारा लिखा गया है और जो 164 में मजिस्ट्रेट साहब के सामने बोला गया है वह भी उसकी प्रीवियस स्टेटमेंट हो जाएगी और ये जो आज Court में आकर बोला है यह उसकी प्रेजेंट स्टेटमेंट हो जाएगी। तो किसी भी प्रेजेंट स्टेटमेंट को उसकी प्रीवियस स्टेटमेंट के साथ कन्फ्रंट और कॉन्ट्राडिक्ट किया जा सकता है। इसका तरीका सेक्शन 145 इंडियन Evidence Act में दिया गया है, वरना इसके छोटे रूप में इसे सेक्शन 162 CrPC के तहत तो कन्फ्रंट और कॉन्ट्राडिक्ट किया ही जाता है। दूसरी ओर बयान 161 व Court बयान के बीच में कन्फ्रंटेशन एंड कॉन्ट्राडिक्शन इस बात पर किया जाएगा कि देखो यह तथ्य आपने Court बयान में तो बताया है लेकिन पुलिस आईओ को नहीं बताया था, और यदि तथ्य उस प्रकार का होगा तो इस बढ़ाकर बताए गए तथ्य को एक कॉन्ट्राडिक्शन मान लिया जाएगा। इसमें Court में बताई गई हर महत्वपूर्ण बात यदि बयान 161 में ना बताई गई हो तो वह एक विरोधाभास बात बन जाएगी, कॉन्ट्राडिक्शन बन जाएगी। अब गवाह ऐसे भी होते हैं कि सीधी बात बोलकर नहीं देते। सवाल था कि हे गवाह, आपका कोई घर इस घटना स्थल के दक्षिण दिशा में तो नहीं है, क्योंकि रिकॉर्ड में यह घटना स्थल शैलेश के घर के उत्तर में होना बताया गया है, जबकि पुलिस नक्शा में घटना स्थल के दक्षिण में गवाह का घर दिखाया गया है और यह वस्तुतः गलत है। Court के अंदर गवाह से लंबी जिरह हुई और वह मान गया कि उसके दो घर घटनास्थल के पूरब व पश्चिम में हैं। लेकिन जब दक्षिण पर सवाल पूछा गया तो वह बोला कि मुझे याद नहीं है मेरा कोई घर घटनास्थल के दक्षिण में है या नहीं है। गवाह बार बार फिसल रहा था और जज साहब भी बिल्कुल किलस गए थे कि अब इससे कैसे पीछा छूटे। तो जब वह हमारे काबू में आने से बचने लगा तो हमें एक तीर मारना पड़ा। हर बार वह कहता था कि मुझे याद नहीं है कि मेरा घर घटनास्थल के दक्षिण में है या नहीं है। हमने कहा कि यह बात तो सही है ना कि आपने अपने किसी बयान में यह नहीं कहा है कि आपका कोई घर घटनास्थल के दक्षिण दिशा में स्थित है। गवाह अब नागपाश में फंस गया था। याददाश्त को तो कह सकता था कि याद नहीं है, लेकिन रिकॉर्ड के बारे में कैसे कहेगा कि मुझे याद नहीं है? वह तो लिपिबद्ध हुआ रखा है ना, और हमने उसको रिकॉर्ड से भिड़ा दिया था। अदालत में पूरा रिकॉर्ड देखा गया तो कहीं भी उसका यह बयान सामने नहीं आया। अब उसके पास यह बात कहने का हक समूल रूप से नष्ट हो गया है कि उसका घर घटनास्थल के दक्षिण में है। इसके साथ ही पुलिस का पक्ष भी मार में आ गया था। सीधी सी बात है कि जो भी गवाह झूठे एवं धूर्त होते हैं और गलत बात बोलने का निश्चय किए रहते हैं, डायरेक्ट सजेशन से वे गवाह सच नहीं बोलते हैं, जवाब देते हैं कि हमें तो याद नहीं है। ऐसे में उनको रिवर्स सजेशन दिया जाना चाहिए, बजाय इस बात को कहने के कि आपका घर घटनास्थल के दक्षिण में है या नहीं है, यह पूछा जाना चाहिए कि आपने पुलिस आईओ को दिए किसी बयान में यह नहीं कहा है कि आपका कोई घर घटनास्थल के दक्षिण में स्थित है। वास्तव में यही वह कला है जो गवाह का वही उत्तर सुनिश्चित करेगी, वही जवाब सुनिश्चित करेगी जो आप चाहते हैं कि गवाह Court में गवाही के दौरान बोले। बस आपको तरीकों में मामूली सुधार के साथ प्रयोग उनको करना पड़ेगा। आपने यह देखा भी होगा कि जब भी आप हमसे Indian Legal System से अपना Cross Examination बनवाते हैं तो हम तफ्तीशी फाइल में मौजूद उसके बयानों से यह जान लेते हैं कि वह किस किस्म का गवाह है। बहुत बार बयान बदलने वाला गवाह है या अपनी बात पर टिका रहने वाला गवाह है। वह जिस प्रकृति का गवाह होगा हम अपने प्रश्न वैसे ही बनाएंगे। वह कुछ जवाब दे दे, लेकिन हम उसको तब तक क्रॉस करेंगे जब तक कि वह सच बात को उस तरह से ना बोल दे जिस तरह से हम चाहते हैं। इससे दुश्वार किस्म के केसेस में आपके जीतने की संभावना बढ़ जाती है, वरना तो अपीलों और रिवीजन में आरोपियों की जिंदगी निकल जाती है और हाथ कुछ नहीं लगता है।
हम आपको कानूनी जानकारियों के साथ साथ अदालती दांव पेंच के बारे में भी जानकारी देते हैं। आपका ज्ञान बढ़ता है। हमारी वेबसाइट है indianlegalsystem.org। इस पर आप सब जानकारियां अपनी सरल भाषा में पढ़ सकते हैं। उसी वेबसाइट पर सारी जानकारी के लिए लिंक्स दिए गए हैं, आप चाहें तो वहां सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ झूठे आरोप से बचने की अनेक युक्तियां आपको बताई गई हैं। हमसे संपर्क के लिए हमारे मोबाइल नंबर पर आप मैसेज भेज सकते हैं, जिससे आपको आगे की विधि बता दी जाएगी। इस चैनल को आप लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली कोई वीडियो छूट ना जाए। हम आपसे आगे भी इसी तरह से मिलते रहेंगे अगली वीडियोस में। दोबारा मिलने तक प्रणाम।